Hey guys, a very good वाला गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ UP exams wallah यूट्यूब चैनल पर और उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आपकी स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। और आप जानते हैं कि इस समय हम लोगों का एक बहुत प्यारा सा सेशन होता है जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा महत्वपूर्ण होता है। 10 मिनट सीरीज हम लोगों ने शुरू करी है, तो शुरू करते हैं क्योंकि आप सब जानते हैं कि पढ़ते और सीखते हम लोग बहुत कुछ हैं और समय हमारे पास जो होता है वो बहुत कम होता है। इससे पहले वाला टॉपिक मैंने आपको पासेस को लेकर के कराया था, यानी कि प्रमुख दर्रे, और आज हम पढ़ने वाले हैं लेक्स यानी कि प्रमुख झील। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? तो एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील बेटा ये वुलर झील हो जाएगी। और वुलर झील हमें कहाँ पे देखने को मिलती है? तो मैम वुलर झील हमें देखने को मिलती है जम्मू कश्मीर में, यानी कि जे एंड के। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? देखो भारत का पहला, ना केवल भारत का बल्कि विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क, तैरता हुआ नेशनल पार्क, तो ये भी आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? यहीं पर, यानी कि मणिपुर में। नाम क्या हो जाएगा? Keibul Lamjao national park, Keibul Lamjao, Keibul Lamjao national park. बेटा शंघाई हिरण की अगर हम बात करते हैं तो वो भी आपको यहीं पर देखने को मिलते हैं, डांसिंग डियर हम जिनको कहते हैं, इसीलिए कहा जाता है कि शंघाई उत्सव कहाँ पर सेलिब्रेट होता है? तो बेटा शंघाई उत्सव आपका मणिपुर में, और शिरुई लिली फेस्टिवल भी आपका कहाँ पे सेलिब्रेट होता है? तो वो भी आपका मणिपुर में। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल ठीक है। लोकटक झील कहाँ पर है? मणिपुर में। भारत का सबसे बड़ा लेगून चिल्का, ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? बेटा भारत की पहली रामसर साइट भी यही है, भारत की पहली रामसर साइट, भारत की पहली, भारत की पहली आर्द्र भूमि या रामसर साइट, एक तो चिल्का लेक हो जाएगी और दूसरा क्या हो जाता है? केवला देव, है ना, चिल्का लेक, चिल्का लेक और केवला देव, चिल्का, चिल्का, चिल्का लेक। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं केवला देव, डन है। एट ए टाइम तो हमारे पास रामसर साइट कितनी है? तो एट ए टाइम तो हमारे पास 808 रामसर साइट है, सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में है 16। तो ध्यान दीजिएगा सबसे बड़ा लेगून झील चिल्का हमें कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो ये हमें देखने को मिलता है उड़ीसा। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन है, झीलों का शहर किसको कहा जाता है? तो झीलों के शहर के नाम से जाना जाता है किसको? उदयपुर को, ठीक है, झीलों का शहर उदयपुर। लोनार झील आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? तो बहुत आसान क्वेश्चन है, जब हम लोनार की बात करेंगे तो ये हमें देखने को मिलती है कहाँ पे? महाराष्ट्र में। सुखना झील आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो जब आप सुखना झील की बात करोगे बेटा ये आपको देखने को मिलती है कहाँ पर? चंडीगढ़ में सुखना झील। भृगु झील की अगर हम बात करेंगे तो हिमाचल प्रदेश है, हरियाणा है, राजस्थान है या जम्मू कश्मीर है। तो जब आप भृगु झील की बात करते हो तो आंसर आपका क्या बनता है? हिमाचल, हिमाचल, हिमाचल प्रदेश।
आगे चलते हैं, वेरीनाग झील आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो जब हम वेरीनाग की बात करेंगे बेटा, ये हमें देखने को मिलती है उत्तराखंड में। तो वेरीनाग झील कहाँ पर है? तो वेरीनाग झील हो जाएगी आपकी उत्तराखंड में। इसके अलावा भीमताल झील की अगर हम बात करेंगे तो ये जो भीमताल झील है या भीमताल लेक है, ये भी आपको देखने को मिलती है कहाँ पे? उत्तराखंड में। यानी आंसर आपका क्या बन गया? ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है। आगे चलते हैं, खुरपाताल झील आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो बेटा ये भी आप ध्यान रखिएगा कि जब हम खुरपाताल की बात करेंगे तो ये भी आपको उत्तराखंड में ही देखने को मिलेगी। ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। खुरपाताल भी आपको कहाँ पे? उत्तराखंड में। बाकी राकस ताल की अगर हम बात करेंगे तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? बहुत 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 फेमस है, दो से चार बार आपका एग्जामिनर इसको क्या कर चुका, पूछ चुका। तो राकस ताल की अगर हम बात करेंगे तो ये भी हमें कहाँ पे मिलेगी? उत्तराखंड में। बाकी शेषनाग झील की अगर हम बात करते हैं तो ये कहाँ पे देखने को मिलती है? तो जब आप शेषनाग झील की बात करोगे तो बेटा ये कहाँ पे देखने को मिलेगी? ये आपको देखने को मिलेगी जम्मू कश्मीर में शेषनाग। बाकी गंगाबाल झील की अगर हम बात करेंगे तो गंगाबाल झील भी हमें कहाँ पे देखने को मिलती है? तो ये भी हमें देखने को मिलेगी जम्मू कश्मीर में गंगा बाल। आगे बढ़ते हैं, नागिन झील कहाँ पे देखने को मिलती है? तो बेटा ये जो नागिन झील है ये भी हमें कहाँ पे देखने को मिलेगी? ये भी हमें जम्मू कश्मीर में ही देखने को मिलती है। बाकी वुलर झील भाई भारत का पहला फ्लोटिंग एटीएम आपको यहाँ पे देखने को मिलता है वुलर झील पर ही, सॉरी वो डल झील पर था, है ना, वुलर नहीं सॉरी डल झील पर। तो जब हम वुलर झील की बात करते हैं तो वुलर झील कहाँ पर है? तो ये भी हमारी हो जाएगी कहाँ पे? जम्मू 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 कश्मीर। आगे चलते हैं, वेम्बनाड झील आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? एनजीटी ने यहाँ पर जुर्माना लगाया था ना वेम्बनाड लेक को साफ न रखने के लिए केरला सरकार पर। तो वेम्बनाड लेक कहाँ पर हो जाएगी? तो वेम्बनाड लेक हो जाती है आपकी केरल में, यानी ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, वेम्बनाड केरल में। नागार्जुन सागर झील, एक होता है नागार्जुन श्रीशैलम, है ना, टाइगर रिजर्व, जो कि भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है, आपको आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगा। लेकिन अगर हम नागार्जुन सागर झील की बात करते हैं या नागार्जुन सागर लेक की बात करेंगे तो ये हमें कहाँ पे देखने को मिलती है? तेलंगाना। तेलंगाना के बारे में आप सबको ऑलरेडी पता है कि 2 जून 2014 को भारत का ट्वेंटी नाइन्थ वाला ये स्टेट बना है। ट्वेंटी नाइन्थ वाला स्टेट किससे अलग होकर के बनेगा? आंध्र प्रदेश से अलग होकर के ये नया राज्य बनता है। एट अ टाइम इसके सीएम जो है वो कौन हो जाएंगे बेटा? कांग्रेसी हैं ये, कांग्रेस, नाम इनका हो जाएगा रेवंता रेड्डी, रेवंता रेड्डी। और इस समय गवर्नर कौन हो जाती हैं? तमिल साई सौंदरराजन यहाँ पर गवर्नर हैं, तमिल साई, तमिल साई सौंदरराजन, तमिल साई सौंदर्य राजन। और अक्सर पूछ लेता है कि इसकी जो कैपिटल है वो है हैदराबाद, लेकिन जब हम हैदराबाद की बात करेंगे बेटा ये कौन सी नदी के किनारे है? ये मूसी नदी के किनारे है। और हैदराबाद को भारत में मिलाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो ऑपरेशन पोलो, ऑपरेशन पोलो, ये आपको क्या रखना है, यहाँ से ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, हुसैन सागर झील आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? तो बेटा हुसैन सागर झील आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? उत्तराखंड है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, या फिर अगर हम बात करते हैं तमिलनाडु, तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनता है? तेलंगाना, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर बन जाएगा। बाकी पेरियार झील की अगर हम बात करेंगे तो पेरियार लेक हमें कहाँ पे देखने को मिलती है? तो पेरियार लेक हमें देखने को मिलती है केरल में, ऑप्शन आपका ए। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी हो जाएगी? तो भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील ये हो जाती है हमारी कौन सी? गोविंद वल्लभ पंत झील, जो कि कहाँ पर देखने को मिलेगी? उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में। आगे चलते हैं, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो चिल्का झील है, पैंगोंग झील है, राजसमंद है, या फिर अगर हम बात करते हैं तो आप लोगों का सांभर झील। बेटा सांभर की अगर हम बात करेंगे तो सांभर आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये आपको देखने को मिलती है राजस्थान, है ना, राजस्थान। चिल्का की अगर हम बात करेंगे तो ये आपको देखने को मिलेगा उड़ीसा में। पैंगोंग की अगर हम बात करते हैं तो ये आपको देखने को मिलती है कहाँ पर? लद्दाख में। बाकी राजसमंद कहाँ पर है ये आप सब होमवर्क में क्या कर दीजिएगा, आंसर कर दीजिएगा। तो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन गया खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी हो गई? चिल्का। और जब हमने मीठे पानी की बात करी थी तो बेटा वो कौन सी थी? वो थी वुलर झील। मीठे पानी की झील वुलर झील, जो कि कहाँ पर है? जो कि हो जाती है आपकी जम्मू कश्मीर में। भारत में विशालतम लैगून निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अगर हम बात करते हैं भारत में विशालतम लैगून, तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनता है? चिल्का झील ही बनेगा, ऑप्शन आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक कृत्रिम झील है? कृत्रिम का मतलब क्या हो जाएगा? तो आर्टिफिशियल लेक इसमें से जो है वो कौन सी है? देखो यहाँ पे बहुत अच्छा ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे रेणुका की अगर हम बात करते हैं ये हिमाचल प्रदेश में है, नैनीताल उत्तराखंड में है, कोलेरू आंध्र प्रदेश में है, और जब हम कोडाई कोडाईकनाल की बात करते हैं तो ये कहाँ पर हो जाएगा? तमिलनाडु में। तो करेक्ट आंसर आपका क्या बन गया? ऑप्शन हमारा भी बिल्कुल एकदम करेक्ट आंसर बन जाएगा, कोडाईकनाल तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी झील भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है? तो इसमें से कौन सी ऐसी लेक है जो कि आपको भारत के पश्चिमी तट पर देखने को मिलती है? ऑलरेडी आपको बता चुके हैं बेटा, बार बार बताने की जरूरत पड़ती नहीं है। क्या हो गया? हाँ आंध्र प्रदेश में ही तो है कोलेरू। देखो कोलेरू कहाँ पर हो गई? तो कोलेरू हो जाएगी आंध्र प्रदेश में, ठीक है। चिल्का की अगर हम बात करते हैं तो कहाँ पर हो गई है मैम? उड़ीसा में हो जाएगी। पुलिकट कहाँ पे आपको देखने को मिलती है? ठीक है। अष्टमुदी की अगर हम बात करते हैं तो ये तो हो जाएगी कहाँ पर? तो ये तो हो जाएगी आपकी केरला में। बाकी पुलिकट कहाँ पर है ये भी आप क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। बाकी आंसर क्या बन गया हमारा? अष्टमुदी लेक, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर बन गया अष्टमुदी लेक, ऑप्शन आपका डी बिल्कुल ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा जिला भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है? तो जब हम लेक डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो लेक डिस्ट्रिक्ट के नाम से किसको जाना जाएगा? लेक डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता है बेटा जी नैनीताल को। बाकी प्रसिद्ध पिछोला झील आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? तो जब हम पिछोला झील की बात करेंगे तो ये आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? राजस्थान में। पुलिकट कहाँ है? आंध्र प्रदेश में।
बताना कमेंट सेक्शन में। चलो, तो प्रसिद्ध पिछौला झील कहाँ पर है? तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? राजस्थान में। बाकी कोडाईकनाल झील ये आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? कोडाईकनाल झील आपको देखने को मिलेगी तमिल तमिल तमिलनाडु में, ठीक है। बाकी कुमारकोम पक्षी अभ्यारण्य किस झील के पूर्वी तट पर स्थित है? तो कुमारकोम पक्षी अभ्यारण्य, तो आंसर बनता है वेम्बनाथ। और वेम्बनाथ की अगर हम बात करते हैं बेटा, ये केरल में है। सूरजकुंड लेक आपको हरियाणा में देखने को मिलती है। इसके अलावा कौसरनाग लेक आपको जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगी। फतेह सागर लेक आपको राजस्थान में देखने को मिलती है। और वेम्बनाथ की अगर हम बात करते हैं तो वेम्बनाथ आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी? तो ये आपको देखने को मिलती है केरल में। बाकी अंचार झील की अगर हम बात करेंगे तो ये आपको कहाँ पे मिलेगी? जम्मू कश्मीर में अंचार झील। तो लेक मैंने आप लोगों को आज की क्लास में करवा दिया, लेक्स, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक जो होने वाला है आप लोगों का वो कौन सा होगा? बेटा सोच रहे हैं एक बार डांस पर आप लोगों को करवा दें, या फेमस नृत्य जो है वो कौन सा नृत्य किस स्टेट का है, तो नेक्स्ट टॉपिक उसी पर ले आते हैं। तो सेशन को यहीं तक रखते हैं, अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। बाकी पुलिकट लेक कहाँ पर है कमेंट सेशन में जरूर कमेंट करके बताइएगा। मुलाकात करते हैं सुबह सात बजे करंट अफेयर के सेशन में। अपना ध्यान रखिए। Thank you so much, bye bye, best of luck.